नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय राज शर्मा और आप देख रहे हैं the rail knowledge YouTube channel. दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो है बांद्रा टर्मिनस Mumbai से श्री माता वैष्णो देवी कटरा तक चलने वाली स्वराज एक्सप्रेस की। दोस्तों, इस वीडियो की रिक्वेस्ट की है हमारे एक सब्सक्राइबर ने। आज इस ट्रेन की पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे, लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ प्रेस कर दें इस बेल आइकन को, ताकि आपको हमारे हर नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, बांद्रा टर्मिनस Mumbai से श्री माता वैष्णो देवी कटरा तक चलने वाली स्वराज Superfast Express, जिसका ट्रेन नंबर है 12471। दोस्तों, यह ट्रेन कुल 8 राज्यों से गुजरती हुई अपनी यात्रा को पूरा करती है, जिसमें महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, यूपी, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और कश्मीर राज्य शामिल हैं। अगर इस ट्रेन के हम ट्रेवल टाइमिंग की बात करें तो यह ट्रेन अपनी 2029 किलोमीटर की जर्नी को कवर करती है लगभग 33 घंटे और 15 मिनट में। इस ट्रेन की एवरेज स्पीड रहती है करीबन 60 किलोमीटर पर आवर्स की और इस ट्रेन को ऑपरेट करती है नॉर्दर्न रेलवे। और यह ट्रेन दोस्तों हफ्ते में 4 दिन चलने वाली एक सुपरफास्ट ट्रेन है, जो हर रविवार, सोमवार, गुरुवार और शुक्रवार को Mumbai के बांद्रा टर्मिनस से रवाना होती है और वडोदरा, रतलाम, नई दिल्ली जैसे स्टेशनों पर ठहरती हुई कटरा में अपनी यात्रा को पूरा करती है। और इस ट्रेन के बीच के करीबन 27 स्टेशनों पर ठहराव रहता है। इस ट्रेन को दोस्तों 24 दिसंबर 1976 को चलाया गया था, जिसे बाद में 11 सितंबर 2015 को माता वैष्णो देवी कटरा तक बढ़ा दिया गया। इस स्वराज एक्सप्रेस के अगर हम कोचेस की बात करें तो इस ट्रेन में LHB श्रेणी के कुल 22 कोच लगते हैं, जिसमें 2 coach AC 2 tier, 5 coach AC 3 tier, 10 coach sleeper class, 2 coach सामान्य क्लास, 1 कोच पेंट्री कार और 2 जनरेटर कार कोच लगते हैं। अगर हम इन सभी क्लास के कोच के किराए की अगर बात करें तो इस ट्रेन के AC 2 tier का बांद्रा से कटरा तक का किराया रहता है 2995 रुपये। AC 3 tier का किराया रहता है 2075 रुपये। इन दोनों कैटेगरी के किराए में दोस्तों GST, reservation, superfast और बेस्ट फेयर चार्ज शामिल रहता है। स्लीपर क्लास के कोच का किराया रहता है 795 रुपये। इसमें GST तो नहीं लगता, परंतु बाकी सभी चार्जेस शामिल रहते हैं। और सामान्य क्लास के कोच का किराया रहता है 440 रुपये के आसपास का। यह जो किराया बताया गया है दोस्तों, यह बांद्रा से कटरा तक का बताया गया है, परंतु एक बार इस किराए को आप चेक अवश्य कर लें क्योंकि परिवर्तन होता रहता है। इस ट्रेन में आपको तत्काल और प्रीमियम तत्काल की सुविधा मिल जाएगी।
इस ट्रेन में दोस्तों पेंट्री कार का कोच लगता है जो ट्रेन के अंदर ही आपके भोजन पानी का प्रबंध करता है, परंतु पेंट्री कार के भोजन का अलग से चार्ज भी देना होता है। इसके अलावा इस ट्रेन में आपको ऑन बोर्ड केटरिंग और ई कैटरिंग की सुविधा भी मिल जाएगी। इस ट्रेन को पूरी यात्रा में गाजियाबाद लोको शेड का WAP7 electric Locomotive लेकर जाता है। तो आइए अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस स्वराज एक्सप्रेस के और कौन कौन से स्टेशन रहते हैं यह विस्तार से देख लेते हैं। यह ट्रेन दोस्तों हर रविवार, सोमवार, गुरुवार और शुक्रवार को सुबह के 7:55 पर Mumbai के बांद्रा टर्मिनस रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 2 से रवाना होती है। और दोस्तों बांद्रा टर्मिनस से रवाना होने के बाद में इस ट्रेन का जो पहला स्टॉपेज है वो है Mumbai का ही बोरीवली। सुबह के 8:25 पर यह ट्रेन यहाँ पहुंचती है और करीबन 3 मिनट ठहरने के बाद सुबह के 8:28 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है पालघर सुबह के 9:18 पर और 9:20 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। हमारे इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है गुजरात के वापी में सुबह के 10:18 पर और 10:20 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। हमारे इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है सूरत सुबह के 11:42 पर और 11:47 पर यह ट्रेन सूरत से भी रवाना हो जाती है। हमारे इसका 5 मिनट का स्टॉपेज है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है भरूच जंक्शन दोपहर के 12:32 पर और 12:33 पर यह ट्रेन भरूच जंक्शन से भी रवाना हो जाती है। पर इसका 1 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद दोस्तों इस ट्रेन का जो अगला स्टॉपेज है वो है वडोदरा जंक्शन। दोपहर के 1:33 पर यह ट्रेन पहुंचती है वडोदरा जंक्शन और करीबन 10 मिनट रुकने के बाद दोपहर के 1:43 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। वडोदरा तक दोस्तों यह ट्रेन अपनी 380 किलोमीटर की यात्रा को पूरा कर लेती है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है गोधरा जंक्शन दोपहर के 2:56 पर और 2:58 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है दाहोद दोपहर के 3:58 पर और शाम के 4 बजे यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है मध्य प्रदेश के मेघनगर में शाम के 4:23 पर और 4:25 पर यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद दोस्तों इस ट्रेन का जो अगला स्टॉपेज है वो है रतलाम जंक्शन। शाम के 5:50 पर यह ट्रेन यहाँ पहुंचती है और करीबन 10 मिनट ठहरने के बाद शाम के 6 बजे यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। रतलाम जंक्शन तक दोस्तों यह ट्रेन अपनी 640 किलोमीटर की यात्रा को पूरा कर लेती है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है नागदा जंक्शन शाम के 6:55 पर और 7 बजे यह ट्रेन यहाँ से रवाना हो जाती है। पर इसका 5 मिनट का स्टॉपेज है।
इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है विक्रमगढ़ आलोट शाम के 7:27 पर और 7:28 पर यह ट्रेन यहां से रवाना हो जाती है। पर इसका 1 मिनट का स्टॉपेज है। फिर दोस्तों यह ट्रेन पहुंचती है राजस्थान के भवानी मंडी में रात के 8:21 पर और 8:23 पर यह ट्रेन भवानी मंडी से भी रवाना हो जाती है। पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है कोटा जंक्शन रात के 9:35 पर और करीबन 10 मिनट ठहरने के बाद रात के 9:45 पर यह ट्रेन कोटा जंक्शन से भी रवाना हो जाती है। कोटा जंक्शन तक दोस्तों यह ट्रेन अपनी 909 किलोमीटर की यात्रा को पूरा कर लेती है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है Swai Madhopur Junction रात के 10:58 पर और रात के 11 बजे यह ट्रेन यहां से रवाना हो जाती है। पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है उत्तर प्रदेश के Mathura Junction में रात के 1:55 पर और करीबन 5 मिनट ठहरने के बाद रात के 2 बजे यह ट्रेन यहां से भी रवाना हो जाती है। इसके बाद दोस्तों यह ट्रेन पहुंचती है दिल्ली NCT के Hazrat Nizamuddin में दूसरी सुबह 4:12 पर और 4:14 पर यह ट्रेन यहां से रवाना हो जाती है और इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। फिर दोस्तों इस ट्रेन का जो अगला स्टॉपेज है वो है नई दिल्ली। सुबह के 4:35 पर यह ट्रेन यहां पहुंचती है और करीबन 15 मिनट ठहरने के बाद सुबह के 4:50 पर यह ट्रेन नई दिल्ली से भी रवाना हो जाती है। नई दिल्ली तक दोस्तों यह ट्रेन अपनी 1375 किलोमीटर की यात्रा को पूरा कर लेती है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है हरियाणा के Panipat Junction में सुबह के 6:01 पर और 6:03 पर यह ट्रेन यहां से रवाना हो जाती है। पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है Ambala Cantt Junction सुबह के 7:55 पर और सुबह के 8:05 पर यह ट्रेन Ambala Cantt Junction से भी रवाना हो जाती है। पर इसका 10 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है पंजाब के Ludhiana Junction में सुबह के 9:43 पर और करीबन 10 मिनट ठहरने के बाद सुबह के 9:53 पर यह ट्रेन Ludhiana Junction से भी रवाना हो जाती है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है फगवाड़ा जंक्शन सुबह के 10:22 पर और 10:24 पर यह ट्रेन यहां से रवाना हो जाती है और इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है जलंधर कैंट जंक्शन सुबह के 10:45 पर और 10:50 पर यह ट्रेन जलंधर कैंट जंक्शन से भी रवाना हो जाती है। पर इसका 5 मिनट का स्टॉपेज है। फिर यह ट्रेन पहुंचती है Pathankot Cantt दोपहर के 12:35 पर और 12:40 पर यह ट्रेन यहां से रवाना हो जाती है। पर इसका 5 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद यह ट्रेन पहुंचती है कश्मीर के कठुआ में दोपहर के 1:10 पर और 1:12 पर यह ट्रेन यहां से रवाना हो जाती है। पर इसका 2 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद दोस्तों इस ट्रेन का जो अगला स्टॉपेज है वो है Jammu Tawi. दोपहर के 2:35 पर यह ट्रेन पहुंचती है Jammu Tawi और करीबन 10 मिनट ठहरने के बाद दोपहर के 2:45 पर यह ट्रेन Jammu Tawi से भी रवाना हो जाती है। Jammu Tawi तक दोस्तों यह ट्रेन अपनी 1950 किलोमीटर की यात्रा को पूरा कर लेती है।
फिर यह ट्रेन पहुंचती है Udhampur दोपहर के 3:55 पर और शाम के 4 बजे यह ट्रेन Udhampur से भी रवाना हो जाती है। यहाँ पर इसका 5 मिनट का स्टॉपेज है। इसके बाद दोस्तों इस ट्रेन का जो लास्ट स्टॉप है वो है श्री माता वैष्णो देवी कटरा। शाम के 5:10 पर यह ट्रेन यहाँ पहुंचती है और यहाँ तक दोस्तों यह ट्रेन अपनी 2029 किलोमीटर की यात्रा को पूरा कर लेती है। और दोस्तों यह ट्रेन 12473/74 गांधीधाम से कटरा तक चलने वाली Sarvoday Express, 12475/76 हापा से कटरा तक चलने वाली Sarvoday Express और 12477/78 जामनगर से कटरा तक चलने वाली सिंधु एक्सप्रेस के रेक भी अपने साथ शेयर करती है। और दोस्तों अगर आपको गांधीधाम से कटरा तक चलने वाली Sarvoday Express की वीडियो देखनी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थी बांद्रा टर्मिनस से श्री माता वैष्णो देवी कटरा तक चलने वाली स्वराज ट्रेन की जानकारी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक व शेयर करना न भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।